गुड मॉनिंग इस्टुडेंट आपको स्वागत है मेरी चैनल शोटन के हम क्वाडिडिक इक्वेशन कर रहे हैं और क्वाडिडिक इक्वेशन की एक सीरीज है जिसमें हम पिछले 20 साल क्या हुए वही कोशन कर रहे हैं जो बहुत जादा फ्रिक्वेंटली पूछे जाते है अब तक मैं 23 कोशन करा चेका हूँ वह सारे नूर्मल कोशन थे आज से हम वल्ड प्रोब्लम करेंगे कि क्वाडिडी के वल्ड प्रोब्लम कैसे सोल्व करने है ठीक है एक्वेशन में जो बहुत फ्रिक्वेंटली आते हैं और कोशन नमबर चोबीज जो है यह नुम्रेटर इसमें सबसे पहले गलती क्या करते हैं इस में सबसे पहले गलती के जो नुम्र then i'm एंगे उसमें की निउमरेटर से थिक अगर और मैंने denominator को let's let's denominator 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 को मैंने x माना numerator क्या हो जाएगा मेरा ध्यान से देखो तो मेरा numerator क्या हो जाएगा numerator हो जाएगा ये क्या है numerator denominator denominator से 3 का मेरा मतलब x minus 3 तो fraction क्या बन गा मेरा now fraction become now fraction become अब fraction क्या बन जाएगा मेरा देखो ध्यान से तो fraction क्या होता है जिसमें numerator हो upon denominator हो तो यहाँ पे numerator कितना है मेरा x minus 3 और denominator कितना है x अब case देखेंगे क्या कह रहा है if one is added to the denominator denominator में one add कर रहा है तो case क्या है कि denominator में one add कर रहा है तो ऐसी रहा है यह x the fraction is decreased by अब fraction क्या हो जा रहा है जब हम denominator में one add कर रहा है तो यह fraction जो है यही वाला fraction वो 1 by 15 से decrease हो जा रहा है तो मतलब x minus 3 equal to x plus 1 यह है और यह क्या हो जा रहा है और यह किसके बराबर है यह equal to fraction the fraction is तो fraction क्या है यह इसी को तो fraction बोलेंगे लिखा भी हमेंने तो fraction जो है वो 1 by 15 से घड़ जाता है मतलब x minus 3 upon x एक ब्रेकिट में minus 1 by 15 यह equation है आई बाद समझे है अभी इस question को करवाने का main मक्सद भी यही था इसमें 2 fraction आएंगे और आप एक ही निकालोगे यहाम में और सोचोगे कि वही मेरा answer है नहीं दो answer आएंगे इसमें देखो मैं कैसे करवा रहा हूँ तो इसको solve करते हैं तो क्या करेंगे इसमें तो देखो यह तो ऐसी रहा x minus 3 upon x plus 1 is equal to यहां क्या लेंगे LCM इसकी multiply इधर इसकी multiply इधर तो क्या आएगा 15 into x minus 3 minus 1 into x upon में x into 15 clear है यहां तक तो यहां पर लिख लितने दुबार से क्या आएगा यह तो ऐसी रहा x minus 3 upon x plus 1 is equal to इसको solve करेंगे तो देखो कितना आएगा 15 की x से करी तो 15 x minus 15 तिरिजा 45 और minus का x और लिखा हुआ है और इधर से क्या जाएगा 15 x अब फिर से क्या करेंगे इन सबको मिला देता है तो x minus 3 upon x plus 1 is equal to 15 15 में से 1 गए तो 14 x minus 45 upon में 15 x clear है इस 15 से यह 15 को मत कार देना यह बच्चे बहुत frequently करता है यह गलती मत करना कि इस 15 से इस 15 को कार दिया नहीं करता है वो multiply में करता है प्लस माइनस में और फिर से इसकी multiply इधर इसकी इधर तो क्या जाएगा x minus 3 और bracket में 15 x is equal to यहां से क्या आएगा x plus 1 की multiply किसे 14 x minus 45 से clear है अब क्या करेंगे इसकी multiply इस से तो क्या जाएगा x की 15 x से तो 15 x इसको है अब minus 3 की इस पूरे से तो minus 3 45 x is equal to देखो अब इसकी करेंगे x की तो कितना जाएगा 14 x square इसकी इससे करी अब फिर इससे इसकी करेंगे तो minus का 45 x अब 1 की करेंगे इससे तो plus का 14 x और minus का 45 कि लिए रहे अब देखो कुछ कट रहा है बिलकुल इससे ये कर दिया है अब क्या करेंगे इस पूरे को उठा के यहां ले आएंगे तो 15 x square minus 14 x square और ये minus का 14 x और वो plus का 45 इकल टू जीरो तो यहां से क्या जाएगा देखो एक्स स्कॉयर क्या है का 15 में से यह गए तो x square minus 14 x plus 45 इकल टू जीरो यह बन गई मेरी एक्वेशन अब इसको करना है देखना बहुत ही संदर को सब्सक्राइब इसको कैसे करेंगे वह भी समझा देता हूं मैं आपको तो यह मैं मिटा दूँ यह मिटा देता हूं ठीक है क्योंकि यह मेरा काम हो गया ठीक है तो देखो देहन से हैं तो यहां पर ले लेता हूं मैं फेक्टर तो क्या हो जाएगा x square minus 14x plus 45 equal to 0 अब 45 की इससे इसके आगे कुछ है तो 1 तो 45 के ऐसे फेक्टर जो प्लस माइनस करें 14 आ जाए ठीक है और मुझे तो यहाद है x square minus 9x minus 5x plus 45 equal to 0 तो यहां से क्या जाएगा देखो इस पूरे में से क्या को मना रहा है x तो यह कितना हो जाएगा x minus 9 और यहां से क्या क्या बना रहा है यह देखो एक्स यहां पर x है एक्स टा क्या है माइनस 5 तो माइनस 5 को को मन लेलो और इस ब्रेकेट को यहां चिपका दो तो x minus 9 equal to 0 तो यहां से क्या जाएगा x minus 9 और यहां से एक ब्रेकेट में और यहां से x minus 5 equal to 0 अब दोनों वैल्यू आ गई एक्स माइनस 9 equal to 0 इस तरफ और x minus 5 equal to 0 दूसरी तरफ तो यहां से x कितना जाएगा x equal to 9 एक आंसर और x equal to 5 ठीक है दो आंसर अब क्या करेंगे दोनों को चेक करेंगे कि सर दोनों में से कौन सा आंसर है तो ठीक है इन दोनों वैल्यू को क्या करेंगे equation में put करके देखेंगे कौन से equation में जो यह है हमारी fraction तो इसमें रखके देख लेते हैं तो हमारा fraction क्या होगा देखो ध्यान से समझो बहुत सांदार question है इस वाली equation में यहां पर यह होगा ही कहा गया fraction यह वाला इसमें यह equation 1 नाम देदो तो मैं ही क्या कर रहा हूं putting putting x equal to 9 in equation 1 equation 1 में x equal to 9 रखो तो क fraction is equal to x की जगे 9 तो 9 minus 3 upon 9 तो यहां से कितना answer आजएगा 6 upon 9 मतलब solve करके क्या आएगा 2 upon 3 तो एक fraction तो यह मिलिया अब दूसरा क्या करेंगे putting x equal to कितना 5 in equation 1 तो यहां से कितना जएगा देखो तो fraction क्या हो जगा अब fraction fraction is equal to x जगे क्या रखना है 5 तो यहां पर रखो 5 minus 3 upon 5 तो यहां से कितना जगा 2 by 5 तो यह दो answer है इसके proper मतलब वो fraction कुछ भी हो सकता है या तो 2 by 3 या 2 by 5 बहुत ही प्यारा बहुत जपरदस को संथा सब्सक्राइब करते हैं और गलत तरीके से करते हैं अब मैंने आसानी से आपको बता दिया मेरी ख्याल से अब आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए एक के सब देखना जितनी बाते मैंने मताई उसको नोट डाउन करना बहुत ही सांधार को सब्सक्राइब वीडियो अच बहुत प्यारे कुछन की साथ तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों